तो हेलो गाइस, आज हम दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे कि आप लोग जो है dream 11 पे पैसे लगाते हो तो आप लोग जो है पैसे क्यों नहीं कमा पाते हो। तो दोस्तों जानेंगे इस वीडियो में पूरा डिटेल्स में, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहेगा। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है दीक्षांत त्रिपाठी और आप सब देख रहे हो टेक्निकल दीक्षांत यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों हम बात करते हैं कि आप लोग जब भी dream 11 में पैसा लगाते हो तो आखिर क्यों नहीं जीतते हो। आप लोग मान लीजिए स्मॉल लीग जीत जाते हो लेकिन Grand League क्यों नहीं जीतते हो। आप लोग क्या गलतियां करते हो, आपको कौन सी गलतियां सुधारनी चाहिए जिससे आप जो है Grand League में जीत पाओ और स्मॉल लीग में भी साथ में साथ आप जो है पैसे कमा पाओ। ठीक है, तो चलिए एक एक टॉपिक हम लोग बात करते हैं। दो, दोस्तों देखिए, जब भी आप स्मॉल लीग पर आप लोग टीम बना के खेलते हो तब भी आप लोग क्या करते हो कि आप लोग जो है हेड टू हेड खेलते हो या फिर आप तीन लोग या चार लोग में आप लोग खेलते हो, तो आप लोग वहाँ पे इजीली जो है पैसे जीत जाते हो। अगर आपका कैप्टन और वाइस कैप्टन अच्छा रहा तो आपकी किस्मत सही रहती है, तो लगभग अस्सी परसेंट नाइन्टी परसेंट कॉन्टेस्ट आप विन आराम से कर जाते हो। लेकिन दोस्तों अगर वहीं बात करते हैं हम लोग Grand League की, तो आप लोग Grand League में ऐसा नहीं होता है। आप लोग जब भी टीम बनाते हो तो आप ज़्यादा चांस सही होते हैं कि आप लोग वहाँ पर हार जाते हो। तो दोस्तों आखिर ऐसा क्यों होता है? देखिए दोस्तों, जब भी कोई अपोनेंट जब टीम बनाता है Grand League में, तब वो क्या करता है दोस्तों कि वो दस टीम या फिर ग्यारह टीम जो है लगा के खेलता है। ठीक है, तो और आप लोग क्या करते हो, आप लोग एक टीम या दो टीम लगाते हो जिससे आपकी टीम जो है रैंक वहां पे नहीं कर पाती है। वो लोग टीम कैसे बनाते हैं दोस्तों Grand League की, मैं भी आपको ये ट्रिक बता देता हूं। देखिए वो लोग क्या करते हैं कि जैसे मान लीजिए कि जो चार पांच प्लेयर होते हैं, चार पांच प्लेयर जो लगता है कि हाँ ये प्लेयर सब ने ले रखा होगा। ठीक है, जैसे मान लीजिए कि विराट कोहली आज के मैच में रन करेगा, विराट कोहली हो गए, डेविड वार्नर हो गए मान लीजिए, ठीक है, बरेस्टो हो गए, क्विंटन डिकॉक हो गए, तो मतलब चार पांच बैट्समैन ऐसे दोस्तों होते हैं जो हर मैच में रन करते ही करते हैं, शायद ही एक दो मैच चला जाए जिसमें रन नहीं करते हैं। ठीक है, तो उनको तो आपको टीम में रखना ही रखना होता है। अब बाकी जैसे दोस्तों मान लीजिए कि ऑलराउंडर और बॉलर जो रखते हैं तो उसमें से एक या दो बॉलर ही ऐसे वो लोग रखते हैं सेलेक्ट करके कि जो आपको हर मैच में विकेट देते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपका मोहम्मद शमी हो गए, बुमराह हो गए, ट्रेंट बोल्ट हो गए, लगभग हर मैच में आपको एक दो विकेट निकाल के दे देंगे। तो वो लोग ऐसे बॉलर को अपने टीम में जरूर से जरूर रखते हैं। ठीक है, अब देखिए जो बचे तीन से चार बॉलर जिसमें से ऑलराउंडर और बॉलर होते हैं वो कैसे सेलेक्ट करते हैं वो लोग। अब जैसे मान लीजिए कि अमित मिश्रा हैं, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर आपको समझा रहा हूँ। अब जैसे मान लीजिए कि अमित मिश्रा हैं और उस मैच में अमित मिश्रा को सिर्फ और सिर्फ आठ से दस परसेंट लोगों ने टीम में ले रखा है। ठीक है, बाकी और अगर हम बात करते हैं किसी और बॉलर की, जैसे मान लीजिए कि ईशांत शर्मा हो गए हमारे, ईशांत शर्मा को मान लीजिए कि पूरे टीम में मतलब जो कॉन्टेस्ट आप लोग जब ज्वाइन करते हैं नीचे शो करता है कि कौन सा प्लेयर को कितने परसेंट लोगों ने टीम में सेलेक्ट किया है। तो वहाँ पे लोग क्या करते हैं, जो जितने कम मतलब प्लेयर सेलेक्ट किए रहते हैं तो उन्हीं लोग को जो है टीम में वो लोग सेलेक्ट करते हैं। जैसे हमारे ईशांत शर्मा को छः परसेंट लोगों ने टीम में ले रखा है तो वो लोग ईशांत शर्मा को जरूर से जरूर पिक करेंगे और ईशांत शर्मा को कैप्टन या वाइस कैप्टन भी बना देते हैं वो लोग। ठीक है, ईशांत शर्मा को मान लीजिए कैप्टन बना दिए और अमित मिश्रा को दस परसेंट लोगों ने ले रखा है तो उनको जो है वाइस कैप्टन बना देंगे। अब देखिए किस्मत अगर अच्छी रही और दोनों अगर चल गए उस मैच में, दो या तीन विकेट ले लिए तो जो है उनका जो है वहाँ पे टीम रैंक कर जाता है। और आप लोग क्या करते हो कि आप जो भी टीम लगाते हो सब में क्विंटन डिकॉक को कैप्टन कर दोगे या फिर रोहित शर्मा को वाइस कैप्टन कर दोगे, तो देखिए वो लोग तो हर मैच में चलते ही चलते हैं। अब दस टीम ऐसे वो लोग लगाते हैं, दस टीम कॉम्बिनेशन ऐसे बनाते हैं कि जिसमें सब ने मतलब चार पाँच प्लेयर कॉमन हो और बाकी के तीन चार प्लेयर ऐसे रखे होते हैं वो जिसको बहुत कम लोगों ने टीम में ले रखा होता है। अब देखिए जैसे कि रोज़ हम लोग Grand League खेलते हैं, अगर आज किस्मत मेरी अच्छी रह गई और ईशांत शर्मा और अमित मिश्रा दोनों चल गए तो Grand League क्या करूँगा मैं विन कर जाऊँगा और मेरे जितने भी पुराने पिछले लॉस हुए हैं मैं सारे लॉस जो है कवर करके और मैं बेनिफिट में हो जाऊंगा। तो इस तरीके से लोग डेली हर मैच में कम से कम ग्यारह टीम का कॉम्बिनेशन बनाते हैं, इसीलिए अब आप लोग वहाँ पे नहीं जीत पाते हो और आप लोग वहाँ पे मैच हार जाते हैं उनसे। या फिर आप लोग जीतते हो भी तो आपकी टीम रैंक नहीं करती है, आप लोग को मुश्किल से पाँच रुपये दस रुपये या फिर बहुत अच्छी टीम आपने बना दी तो आपको बीस से पचास रुपये सौ रुपये तक ही आपको बेनिफिट होता हो पाता है Grand League के टीम में। तो आप लोग दोस्तों यही गलती करते हो। अगर आप लोग Grand League जीतना है तो आप लोग भी ऐसे ग्यारह टीम का कॉम्बिनेशन बनाना पड़ेगा जिसमें जो है आप कैप्टन वाइस कैप्टन को चेंज कर सकते हो। अब जैसे मान लीजिए कि ग्यारह टीम का जो हमारा टीम टीम वन है, ग्यारह प्लेयर हम लोगों ने पूरा एक साथ ले लिया, ठीक है, मान लीजिए कि ग्यारह प्लेयर्स में हमारे पूरे कॉमन है। अब दस जो हमारे और टीम होगी उसमें हम लोग कैप्टन वाइस कैप्टन को सबका कॉम्बिनेशन चेंज करते जाते हैं। जैसे मान लीजिए कि पहले टीम में हमने रोहित शर्मा को कैप्टन बनाया, फिर विराट कोहली को वाइस कैप्टन बनाया है, तो टीम टू में क्या करेंगे कि विराट कोहली को कैप्टन और रोहित शर्मा को वाइस कैप्टन, मतलब जस्ट अपोजिट कर देते हैं। तो इसी तरीके से दस ग्यारह टीम का कॉम्बिनेशन हर मैच में वो लोग खेलते हैं, इसीलिए वो लोग Grand League विन कर जाते हैं। तो आप लोग यहीं पे गलती करते हो। दोस्तों मेरा मानना है कि आप लोग Grand League मत खेला करिए, Grand League में ज़्यादा फायदा नहीं होता है। अगर आपकी किस्मत बहुत अच्छी रही तभी आपको फ़ायदा हो पाता है, अदरवाइज आप लोग जो है वहाँ पे लॉस में जाते हो। मेरा मानना है कि आप दोस्तों तीन चार लोग में खेलिए या फिर हेड टू हेड खेलिए, उसमें आप लोग फ़ायदे में हमेशा रहोगे, ठीक है। जैसा कि मैं हमेशा चार लोग में खेलता हूँ, तीन लोग की टीम वाले में खेलता हूँ और मैं बहुत कम जो है Grand League खेलता हूँ, इसलिए हमेशा मैं फ़ायदे में रहता हूँ। तो दोस्तों यही थी वीडियो, आई होप वीडियो आपको समझ में आ गई। अगर आपको कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, वहाँ पर मैं टीम वहाँ पे सही समय पे देता रहता हूँ, तो आप लोग जो है उस टीम से मेरी टीम से अगर मन चाहे तो आप लोग लगा के खेल सकते हो। तो आई होप दोस्तों आप वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक करिएगा, हमारे चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching, take care, bye, जय हिंद।